नमस्ते, हरि Om Namah Shivay, JAIGURUJI सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tarot By TJ पर। I am back with another candle wax reading for you guys. आज की जो ये रीडिंग हम करने जा रहे हैं ये THIRD PARTY SITUATION के ऊपर एक फ्रेश अपडेट होने वाला है। और इसी के साथ में इससे पहले कि हम रीडिंग शुरू करें, एक मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि जब आप मुझे कांटेक्ट करते हैं पर्सनल रीडिंग के लिए, स्क्रीन पर बहुत क्लियरली मेंशन्ड है कि प्लीज़ व्हाट्सएप करें। ओके, डायरेक्टली कॉल बिल्कुल भी मत किया करें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि मैं क्लासेस में होती हूँ, मैं पढ़ा रही होती हूँ, या मैं अपॉइंटमेंट्स में होती हूँ, या मैं मेडिटेशंस में होती हूँ, तो बीच में कॉल आ जाता है, तो उस वजह से कई बार सेशंस ब्रेक हो जाते हैं, कई बार डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाती है। And I do need my phone at times, तो मेरा फ़ोन भी मेरे साथ में ही होता है, राइट। सो प्लीज़ अगर आपको पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए तो स्क्रीन पर जो नंबर आपके सामने है उसके ऊपर सिर्फ आपको व्हाट्सएप के थ्रू, मैसेज के थ्रू मुझे कांटेक्ट करना है। ऑल राइट, ये रीडिंग THIRD PARTY SITUATION के लिए होने वाली है। और अगेन जब भी THIRD PARTY SITUATION के लिए मैं रीडिंग करती हूँ तो मैं आप लोगों से क्लियरली ये बात कहती हूँ कि आप अगर श्योर हैं कि कोई तीसरा इंसान आप लोगों के कनेक्शन में इन्वॉल्व है तो ही इस रीडिंग को देखिए। डाउट के बिहाफ पर इस रीडिंग को बिल्कुल भी मत देखिएगा। ऑल राइट, जब तक मैं आप लोगों के लिए एनर्जी क्लेंस कर रही हूँ, आप अपने पर्सन के चेहरे के ऊपर फोकस करें और तीन बार उनका पूरा नाम अपने मन में रिपीट करें। Let's see कि आज के दिन में इस व्यक्ति की जो ऊर्जा है, इनकी जो एनर्जी है, थॉट्स, फीलिंग्स, इमोशंस आपके टुवर्ड्स क्या हैं। ऑल राइट, चलिए let's begin with today's reading. Let me light the candle. May Lord Shiva guide and protect all of us. Okay, let's see जिनके बारे में आप सोच रहे हैं, आपके पर्सन की ऊर्जा, उनकी एनर्जी आज के दिन में आपके टुवर्ड्स कैसी है। सबसे पहले तो मुझे एक कॉब वेब बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और ये एक पर्सन के माइंड में जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि जिस व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हो उनके दिमाग में बहुत सी उधेड़ बुन चल रही है, बहुत सारी प्लानिंग प्लॉटिंग चल रही है। आने वाले कल में उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए वो सोच रहे हैं। पास्ट में वो क्या कर सकते थे, क्या अपॉर्चुनिटीज़ उनके हाथ से निकल गई हैं, ये भी थॉट्स आज के दिन में स्पेशली आप लोगों के कनेक्शन से जुड़े हैं अगर, तो वो इनके माइंड में आने वाले हैं। ओके, मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि ये इंसान धीरे धीरे मेलो डाउन होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि अगर इनका ईगो एक बहुत बड़ा इशू है आप लोगों के कनेक्शन में या इस सिचुएशन में, तो इनका जो ये ईगो है, जो अनहेल्दी ईगो है, ये मेल्ट डाउन होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये पिघलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके साथ में ये इंसान जो है आपको स्टॉक करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। This is also something very very clear. Where is my wand?
ओके, सो यहाँ पर ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा क्लियर दिखाई दे रही है कि ये व्यक्ति जो है बहुत आपके ऊपर जैसे नज़र रख रहे हैं या इनकी पैनी नज़र है आपके अगले एक्शन के ऊपर, आपके अगले कदम के ऊपर। शायद आप भी जानना चाह रहे हो कि इस व्यक्ति का नेक्स्ट एक्शन जो है वो क्या होगा या आगे ये क्या करने वाले हैं, ठीक है, इनके दिमाग में, दिल दिमाग में क्या चल रहा है। That is why you are watching this reading of course. But मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा माइंड से चल रहे हैं। आज के दिन में इनकी जो मैस्कुलाइन एनर्जी है, इनकी जो प्रैक्टिकल साइड है, जो लॉजिकल साइड है, वो ज़्यादा एक्टिव रहने वाली है और ये पर्सन ज़्यादातर अपने you know अपने बारे में सोचने वाले हैं। इनकी सेल्फिश एनर्जीज भी मुझे अनफॉर्चुनेटली थोड़ी बढ़ी हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन हाँ, ईगो पहले के कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है आज के दिन में। लस्टफुल वाइब्स भी हैं यहाँ पे, थोड़ी लस्टफुल एनर्जी भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये आपके टुवर्ड्स भी हो सकती है और ये थर्ड पार्टी के टुवर्ड्स भी हो सकती है। मुझे यहाँ पर ये चीज़ भी दिखाई दे रही है कि ये पर्सन जो है धीरे धीरे जैसे कि आगे बढ़ रहे हैं, इनकी पीठ के ऊपर बहुत ज़्यादा भार रखा हुआ है या मे बी थर्ड पार्टी के साथ जो इनका कनेक्शन है उसको ये बहुत you know ढो रहे हैं, अपनी पीठ के ऊपर ढो रहे हैं उस कनेक्शन को, और जैसे कि मजदूरी जैसे करते हैं उस तरीके की एनर्जी इनकी दिखाई दे रही है, जैसे कि ये स्लेव हो गए हैं किसी के या इनको बंदी बना के रख लिया गया है, ऐसी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। हैप्पीनेस तो बिल्कुल भी नहीं है, पैटर्न आप लोगों को भी दिख रहा है। यहाँ पर एक पैर भी बना हुआ है बहुत क्लियरली, यहाँ पे चश्मे बने हुए हैं बहुत क्लियरली। तो मे भी हो सकता है कि या तो इनको पहनने ओढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक है, इनको तैयार होने का बहुत ज़्यादा शौक है, या ये एक मैसेज है आप लोगों के लिए अगेन कि ये पर्सन स्टॉक कर रहे हैं आपको बहुत ज़्यादा और ये वही इंसान है जिन्होंने वॉक अवे किया है आपसे, जो आपकी लाइफ से निकल करके दूर चले गए हैं, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। दूसरा, ये जो पर्सन है, ऐसा लग रहा है कि आप इस समय पर आप इनकी लाइफ में जो भी कनेक्शन इनसे जुड़े हुए हैं या इवन आज के दिन में इस समय में ऐसा लग रहा है खाना पूर्ति के लिए ये कोई काम कर रहे हैं, बस काम चलाओ तरीके से अपने जीवन को जी रहे हैं, कुछ उत्साह नहीं है, कोई मज़ा नहीं है इनकी लाइफ में, ठीक है। दो लोग एक दूसरे के साथ में इनकी लाइफ में ऐसा लग रहा है थर्ड पार्टी के साथ में अगर ये कनेक्टेड भी हैं तो इनकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी नहीं है एक दूसरे के साथ में, ठीक है। इनके बीच में बहुत ज़्यादा रूठना मनाना लगा रहता है या बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स इन लोगों के बीच में होते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी जो अंडरस्टैंडिंग है एक दूसरे के साथ में वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, इनकी कंपैटिबिलिटी बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और ये पर्सन जो है कहीं कोई ऐसा व्यक्ति है जो या तो ऑलरेडी पेरेंट है या सिंगल पेरेंट है, आ, एक पर्सन मैरिड है, एक पर्सन अनमैरिड है, ऐसी सिचुएशन भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके, सिंगल पेरेंट्स वाली situation जो है वो काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेटर एल यहाँ पे क्लियरली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे इस इंसान ने you know जैसे कुछ सीख लिया है या कुछ लेसन भी इनका चल रहा है, ओके, कार्मिक लेसन भी इस पर्सन का चल रहा है और ये अपनी लाइफ में अब जो सीख इनको मिली है या अब जो सीख इनको मिलने वाली है इस रिश्ते से या इस situation से, इसको ये कभी भी भूलेंगे नहीं और इसको एज अ फॉर्मूला ये आगे अप्लाई करने वाले हैं अपनी लाइफ में, जिसका इनको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। और ये दोबारा से मुझे नहीं लगता कि आप सिमिलर लूप में या सिमिलर situation में ये स्टक होंगे, टच वुड। ओके, तो इनकी सोल जो है वो इवॉल्व कर रही है, कुछ ना कुछ पाठ इनको यूनिवर्स पढ़ा रहा है इस समय पर। जैसे कि छड़ी लेकर के कोई पेरेंट अपने बच्चों को सुधारते हैं या उनको you know फटकारते हैं, उस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि आपने कोई चुनाव तो कर लिया है और आपने गलत माइंड माइंड सेट रख के या गलत इंटेंशन रख के आपने कुछ चूज किया है और उसके बाद आप बहुत बुरी तरीके से स्टक हो गए हो, फंस गए हो। ऐसी ऊर्जा, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रही है। दूसरा, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये व्यक्ति जो है ये बहुत ही ज़्यादा इनको ऐसा लग रहा है इस टाइम पे फ्रीडम की ज़रूरत है या ये फ्रीडम लवर पर्सन है। इनको अपनी आज़ादी जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है और इनको एक मोमेंट के लिए ऐसा लगा था कि थर्ड पार्टी के साथ में, थर्ड पर्सन के साथ में ये बहुत फ्री हैं, लेकिन वो कनेक्शन धीरे धीरे बहुत ज़्यादा सीरियस होता जा रहा है और इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी होता जा रहा है और ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन से भरा होता जा रहा है। इनको ऐसा लग रहा है कि इससे बेहतर तो या तो ये सिंगल ही होते या ये आपके साथ में होते तो ये ज़्यादा खुश रहते हैं, ऐसी बातें इनके माइंड में आ रही हैं। थर्ड पार्टी का कोई ऐसा रूप इनके सामने या तो निकल के आ चुका है या नेक्स्ट नाइन वीक्स के अंदर कुछ ऐसी चीज़ निकल के आने वाली है कि ये बहुत ज़्यादा जैसे दंग रह जाएंगे, बहुत ज़्यादा शौक रह जाएंगे थर्ड पार्टी का ऐसा फेस देख करके या उनकी ऐसी सच्चाई देख करके। ऐसा है कि अगर ये रिश्ता अभी अभी नया नया शुरू हुआ है तो जो थर्ड पार्टी है और आपके पर्सन भी जो है वो अपना बेस्ट सेल्फ एक दूसरे को पोर्ट्रे कर रहे हैं, ठीक है। जैसे जैसे समय बीतेगा वैसे इंसान की जो असलियत होती है, जो उसकी ट्रू पर्सनालिटी होती है, वो धीरे धीरे निकल के बाहर आने लगती है। उसकी अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, खामियाँ सब समय के साथ में दिखाई देने लगती हैं और उसके बाद उस situation में रिश्ते को या तो निभा ले इंसान या फिर अलग हो जाए। ये दो चीजें होती हैं यूजुअली, राइट। सो ये इस पर्सन के साथ में भी होने वाला है कि थर्ड पार्टी का कुछ ऐसा चेहरा इनके सामने निकल के आने वाला है कि इनको धक्का लगेगा बहुत ज्यादा कि अरे ये क्या हो गया, या ऐसा तो मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। ये ये चीज़ कैसे निकल के आ गई सामने या ऐसा बिहेवियर कैसा हो गया थर्ड पार्टी का, ये तो मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। ये मेरी एक्सपेक्टेशन से तो बिल्कुल विपरीत है, बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो ऐसा कुछ मुझे आने वाले टाइम में इस रिश्ते में, इस कनेक्शन में होता हुआ दिखाई दे रहा है। नाइन वीक्स का टाइम यानी कि आप लगा सकते हो दो ढाई महीने का समय अब से लेकर जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो। ओके, सो ये मैसेजेस हैं आज के, आज की रीडिंग के लिए गाइज इतना ही। I really hope कि इस रीडिंग के ज़रिए आप लोगों की कुछ हेल्प हुई हो। एंड जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, that is my energy exchange, वो मेरा एनर्जी एक्सचेंज है। और जो लोग नए हैं चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए tarot by TJ. Also classes चल रही हैं, वापस से रीस्टार्ट हो गई हैं। I have started healings also, healing sessions भी, लामा फेरा हीलिंग सेशंस भी लेने मैंने दोबारा से शुरू कर दिए हैं। तो हीलिंग के लिए, रीडिंग्स के लिए, क्लासेस के लिए आप चाहें तो वापस से कांटेक्ट करना शुरू कर सकते हैं, बट प्लीज़ व्हाट्सएप पर मैसेज ही ड्रॉप कीजिएगा, आपको समय के हिसाब से, समय के अनुसार आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Okay, I will see you guys in next video next time. Till then, namaste and take care.